हैलो एब्रिवन कैसे हो आप सब एक बार पुना स्वागत है आप सभी का हमारे अपने यूटूब चैनल सिव कोचिंग क्लासेस पर उमीद करते हैं दोस्तों आप सभी बेतर होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे ढंक से चल रही होगी देखी पेपर से पहले दोस्तों यदि हम बात करें क्लास 12 पायोलाजिकी तो देखी यूनिट 5 और यूनिट 4 ये दो ऐसी यूनिट है जिसमें से आपका 5 नंबर का प्रशन पूछा जाना है तो देखी यूनिट 5 से आपको खाली इतने 5 नंबर वाले क्वेश्चन पढ़ने हैं और बिल्कुल भी परिशान मत होईएगा क्योंकि हम इसका साथ ही साथ क्वेश्चन और एंसर भी आपको प्रोवाइड कराएंगे इस वीडियो में तो देखी आपको खाली यूनिट 5 से आपको यहाँ पर मुख रूप से 5 क्वेश्चन पढ़ने हैं कोई न कोई क्वेश्चन डेफिनेट पूछा जाएगा दोस्तों अब बिल्कुल भी परिशान होने के जबरत नहीं सभी का एंसर भी बहुत अच्छे डंग से कराऊंगा हलाकि इसके सभी के एंसर हमने पहले भी करा चुके हैं आप यदि नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में भी जा करके देख सकते हैं लेकिन यहाँ पे आपको सभी के सभी important question के एंसर जो है एक ही साथ मिल जाएंगे तो देखे पहला question हमको पढ़ना है खाद सरंखला यानि कि food chain क्या होती है इसके बारे में और इससे related आपको खाद सरंखला वो खाद जाल में अंतर पढ़ना है क्योंकि वो question तीन नंबर में पूछा जाएगा लेकिन खाद सरंखला जो है आपसे 5 नंबर में भी पूछा जा सकता है इसके अलाबा खाद जाल हमने यहां पे आड नहीं किया क्योंकि खाद जाल बहुत कम ही पूछा जाता है तो आपको ऐसा नहीं है कि खाद जाल बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है खाद जाल भी पढ़के जाना है दूसरा question है किसी भी पारिस्थितिक तंत्र को ही हम क् कहते हैं परितंत्र कहते हैं तो परितंत्र में या परिस्थितिक तंत्र में जो जैविक घटक होते हैं परिस्थितिक तंत्र के उनको पढ़ना है क्योंकि परिस्थितिक तंत्र के जैविक घटक कई बात मुझा जा चुका है इसके बाद आपको पढ़ना है परिस्थितिक पि क्या होता है आपको समझाने के लिए कई वार आता है पेपर में कि पोसंड इस्तर कैसे होता है पोसंड इस्तर को समझाइए और आखरी क्वेश्चन है कि परितंत्र में उर्जा का प्रवा आपसे इस क्वेश्चन को ऐसा भी दे सकता है अत्वा करके कि परिस्तितिक तंत्र मे जो उर्जा का हास होता है वो कैसे होता है तो आईए यहाँ पर एक एक करके हम सभी question के answer जो है आपको बताएंगे और वीडियो में सभी के answer आपको provide कराएंगे तो चलिए पहला question था हमारा कि परिस्तितिक तंत्र में जो जयविक घटक है परिस्तितिक तंत्र में जयविक घटक को समझाना है तो देखे किसी भी परिस्तितिक तंत्र में यदि जयविक घटक आपसे पूछ था जयविक घटक को समझाईए तो AP Odom जो है इन्होंने परिस्त पूछा जाता है तो यहां पे आपको जैविक घटक देखना है किसी भी एको सिस्टम या पारितंत्र में जो भी जैविक घटक है वो आपको देखना है क्योंकि पेपर में पारिस्थितिक तंत्र के जैविक घटक पूछा जाता है तो देखे बायोटिक कंपोनेंट या जैव जैविक घटक में पादपों को रखा गया है, जन्तुओं को या एनिमल्स को इसके अलावा जो माइक्रो आर्गनिज्म यानि सूच मजीव हैं, इनको भी जैविक घटक के अंतरगत सामिल किया गया है, अब देखी जैविक घटकों को तीन स्रेणियों में बाटा गया है, पह आप प्लेइलिस्ट में जा करके वहाँ पर चैप्टर वाई चैप्टर आप सर्च करके देख सकते हैं, देखिए उद्पादक या प्रोड्यूसर की यदि हम बात करते हैं, तो इसके अंतरगत बेसिकली सभी ग्रेण प्लांट यानि हरे पादक या प्रोड्यूसर ये सभी के सभी हरे पादे होते हैं, जिनमें की स्वयम भोजन बनाने की छमता होती है, और ये प्रकास संसलेशन द्वारा अपना भोजन स्वयम बनाते हैं, इसके एक्जामपल है सभी हरे पादे यानि की आल ग्रेण प्लांट, तो सभी हरे पादे उत्पादक का कार करते हैं, अब अब देखे इसके बाद दूसरे नंबर पर आते हैं उपभोकता, उपभोकता को हम इंगलिज में कहते हैं उपभोकता कहलाते हैं यानि उपभोकता कहलाते हैं और ये प्राया साकाहरी, मानसाहरी या सर्वाहरी भी होते हैं उब्भोक्ता तेन प्रकार के होते हैं साकाहरी, मानसाहरी और सर्वाहरी यानि हर्विबोर्स, कर्णिबोर्स और ओबनिबोर्स चरिए अब जो भोक्ता होते हैं यानि कंज्यूमर्स होते हैं ये पुना तेन प् प्राप्त करते हैं वे क्या कहलाते हैं प्राथमी कुप भोगता प्राया साका हारी होते हैं आपको याद रखना इसके एक्जामपल हैं चुहे खरगोस हिरन बकरी आदे यानि ये सभी जो चुहे खरगोस हिरन बकरी हो गए ये सभी के साका हारी होते हैं जो की उत्पादकों क भच्छन करते हैं दूसरे नंबर पे हैं दुतिया कुप भोक्ता दुतिया कुप भोक्ता या सेकंडरी कंजूमर्स सेकंडरी कंजूमर्स प्राया मांसा हरी या सर्वाहरी प्रकार के होते हैं तथा ये अपना भोजन साका हरी जन्तों का सिकार करके प्राप्त करते हैं साका हर भोक्ता या टर्सरी कंजूमर्स तो देखे तरतियक भोक्ता के अंतरगत ये प्राया मानसा आरी होते हैं तथा दुतियक स्रेणी के भोक्ताओं का भच्छन करते हैं यानि तरतियक भोक्ता जो है ये अब दुतियक भोक्ताओं का भच्छन करेंगे यानि मेढक मछलिया पच् यह तो दुतिय कुप भोक्ताओं का भ facultadaysन करते हैं लेकिन उनका पुणा कोई भी भाच्चन नहीं कर सकता है। इससलिए जो है इनको उच्टम भोखता भी कहते हैं क्योंकि यह सब ही का भुखता लेकिन पाप कोई नहीं करते हैं। अब देखिए इसके एक्जामपल कौन कौन से हैं तो बड़ी मचलियां जो आती है ये छोटी मचलियों को खाती है इसके अलाबा बाज, चेल, सेर, आदिये सभी के सभी तरतिय को भुखता यानि टाप कंजूमर्स के एक्जामपल हैं अब देखिए इसके बाद जो तीसरा घ गटक है वो है अब घटन करता है या अब घटक तो अब घटक या डीकंजीवमर्स क्या होते हैं तो डीकंपोजर्स क्या होते हैं देखिए ये प्राया म्रतोब जीवी होते हैं ये आपको याद रखना है कि जो अब घटक होते हैं ये प्राया म्रतोब जीवी यानि कि सैप एक्टीनो माई सिटीज और कबक ये सभी क्या है अप घटक है यानि किडिकम को जरें और ये मृत जीवों के जटील याउगिकों को अप घटित कर देते हैं और सराल याउगिकों में क्या कर देते हैं तोड़ देते हैं ये चीज आपको याद रखनी है क्योंकि जो अप घट ये जब ध्रतीयक, स्रेडी के ऊप्भोकताम रत हो जाते हैं, तो उनका ये भच्छन करते हैं। जो जटेलियाओगी को धोटें उसको तोड़ करके सरालियाओगी को में तोड़ देते हैं। सरा लियाओगी को में तोड़ने के पस्चात क्या होता है कुछ भाग तो अब घटन करता दोरा पुना अपसोसित कर लिया जाता है और जो सेस भाग बचता है वो बाताबर shear में पुनारचक्रन के लिए छोड दिया जाता है और यह पूरे का पूरा जो सायक्यल है प्रात्मीक लेवल क्या होता है देखिए यदि पेपर में आप से पूछता है पोसान इस्तर क्या है तो उसको आपको बिदिवत समझाना क्योंकि छोटा से एंसर है और ये कई बार पेपर में रिपीट होता है यानि कि पेपर के लिए one of most important question है देखिए पोसान इस्तर ये ट्रैफिक अब देखिए प्रत्य पारिस्थितिक तंत्र में जो उत्पादक होते हैं उत्पादक को हम producer कहते हैं या उत्पादक ही क्या होते हैं हरे पाधे होते हैं तो प्रत्य पारिस्थितिक तंत्र में जो उत्पादक ये हरे पाधे होते हैं ये प्रत्थम भोजन इस्तर यानि कि पोसान इस्तर फश्ट बनाते हैं यानि पोसान इस्तर फश्ट को हम T1 से द बोवादार्थ आफ है आन्य जो पर अलोग्स अंसे χरा सोन इस्ते फिशो और यहां को एक दो है तो इसा इसा प्रांस आप देख सकते हैं कि जो दुतियक जो दुतिय उभोकता होते हैं वो बाद में तृतियक स्रेणी के उभोकताओं की दोरा भोजन की रूप में ग्रहन किये जाते हैं और जब त्रतीक स्रेणी के उभोकता जो इनको ग्रहन कर लेते हैं तो ये पोसानिस्तर क्या कहलाएंगे थर्ड कहलाएंगे और इसके बाद देखिए पोसानिस्तर जब त्रतीक स्रेणी के उभोकता जो ग्रहन करेंगे ये क्या कहलाएंगे पोसानिस्तर फोर्थ कहलाएंगे तो इस प्रकार से देखिए सबसे पहले क्या होता है कि जो प्रत्यक परिष्थितिक तंत्र में जो उत्पादक होते हैं उत्पादक ही क्या होते हैं बेसिकली जो होते हैं उत्पादक ये सभी के सभी हरे पाउधे होते हैं तो उत्पादक या हम कहें सकते हरे पोधे जो होते हैं ये तो पोशनिस्तर फ़स्ट कहला गए अब इन उत्पादकों को कौन खाएंगे उत्पादकों को प्रथम भोजनिस्तर यानि कि मुख रूप से साकाहरी जन्तों के द्वार उप्योग मिला जाता है तो साकाहरी जन्त यानि कि प्रात्मिक स्रेणी के भोगता जब इनको खाएंगे तो वो पोशनिस्तर सेकंड कहलाएंगे और फिर साकाहरी जन्तों यानि कि जो प्रात्मिक भोगता के जन्तों हैं उनको कौन खाएगा दुतियक स्रेणी के भोगता कहलाएंगे जो कि साकाहरी जन्तों अर्था प्रात्मी कुब भोक्ता बाद में जो हैं दुतिया कुब भोक्ता के द्वारा भोजन के रूप में ग्रहान किये जाते हैं जिने त्रतिया कुब भोक्ता है ये जो हैं तो फिर प्रात्मी कुब भोक्ता को खाएंगे और ये त्रतिया कुब भोक्ता का निर्मार करेंगे यान पोसनिस्तर 3rd 4th का निर्मार करते हैं यानि ट्रैफिक लेबल 4th का निर्मार करेंगे इसी प्रकार जीवों की म्रत्तु के पस्चात क्या होता है जो शरीर के उत्सरजी पदार्थ होते हैं उनका उपयोग जो है अब घटन करते हैं अर्थात सोच मजीव करते हैं और ये 5वे इस्तर यानि की T5 का निर्मार करते हैं तो आपको यहां पर देखना है कि जो हरे पौदे होते हैं वो प्रात्मिक पोशनिस्तर का इलाग है उसके बाद जो प्रात्मिक भोगता होते हैं ये दुतियक पोशनिस्तर का इलाग है फिर जो दुतियक भोगता होते हैं ये तरतियक भोगता होते हैं ये चतुर्त पोशनिस्तर का निर्मार करते हैं और फिर जो अब घटक होते हैं ये पाँचवे पोशनिस्तर का निर्मार करते हैं तो इस प्रकार से पोशनिस्तर जो है क्रमसा उत्पादकों से शुरू होकर अब घटक तक जाता है और कई सारे ट्रैफिक ले यह वो क्या होती है यानि तीसरा कोस्चन है एक हमारा क्या है खाद स्रंकला क्या होती है देखिए खाद स्रंकला या फुड़ चैन को जल्दी से समझते हैं तो किसी भी परितंत्र में जो उत्पादक होते हैं उत्पादक से ले करके उच भूगता तक जो खाद पदार्थों उनमें जो खाद्य पदार्थों में जो उर्जा का इस्थनांत्रन होता है वो एक क्रमबद्य प्रवाह होता है तो उस क्रमबद्य प्रवाय पत्कोहियम खाद्य स्रंखला कहते हैं यानि खाद्य का जो एक स्रंखला से दूसरी स्रंखला में प्रवाह होता है वही खाद्य स्र जितनी ही बड़ी होती है उस परितंतर में उर्जा प्रवा के समय उर्जा का हास उतना ही अधिक होता है। इसी कली जो खाद परितंद्र में या घास परितंद्र में जो भी ग्रास या घासे होती है वो उत्पादक की रूप में कारे करती है यानि कि प्रोडूसर का कारे करती है अब इन घास को कौन खाएंगे टिड़े खाएंगे जो कि प्राथमी कुप भोगता की रूप में खाते उसी प्रकार मेढक को साप खाते हैं और साप मोर खाते हैं इस प्रकार ये एक सीधी खादि-सरंख्ला का निर्मार कर सकते हैं तो देखे अई प्रतिकों को किस ने खाया हिरन खाया हिरन आता है हिरन को कौन खाया भेडिया खाया भेडिया को कौन खाया फिर सेर खाया तो यहां पर आप देख भी सकते हैं कि उत्पादक को प्रात्मी को भोगता खाया प्रात्मी को भोगता को दुतिया को भोगता फिर बाद में त्रतिया को भोगता खाया तो इस प्रकार से एक खाद का स पत हो रहा है और यही तो है खाद्र रंखला तो यदि आप से पूछता है किसी भी घास के परितंत्र में तो घास के परितंत्र में आपको देखना है कि यहां पे आपको यदि घास के परितंत्र में एक्जामपल के थू समझना है तो देखिए किसी भी घास परितंत्र में जो रंखला होती है इसमें सूरिज煮 इनर्जी सावरूर्जा का प्रमुक्स रोत होता है सूरिज़ जो जो एनर्जी हरे पाउधे प्राब्त करेंगे उत्पादक 基本 हरे पाउधे होती है उत्पादकों को किस्ने खाया माल लीजे टिड़े ने खाया जो कि प्राथमी को भोगता कहला गया तिड्डे को फिर किसने खाया मेढक खाया जो कि दुतिया को भोगता कहलाता है तो दुतिया को भोगता मेढक को किसने खाया साप ने खाया और साप त्रतिया को भोगता कहलाता है और साप को फिर किसने खाया मोर्थ मोर्थ यहाँ पे चतुर्थ भुक्त के ला गया और पोशन इस तरकाउंस हो जाएगा फाइब तो आपको यहाँ पे बताना है यदि आप से पूछता है कि किसी भी घास परितंत्र में खादिस रंकला तो आपको सेम यही एक्जामपल समझादा है कि हरे पाउदों को टिड़ा खाया टिड़े को मेड़क, मेड़क को साप, साप को मोर और इस प्रकार से जो है एक खादिस रंकला का निर्मार हो जाता है लेकिन यदि आप से पूछता है किसी भी वन परितंत्र में, तो यदि आप से वन परितंत्र में खादिस रंकला पूछता है तो आपको बताना है कि किसी भी वन परितंत्र में जो पादाप होते हैं, यह उत पादाप होते हैं, इनको फिर हिरनर खाते हैं, हिरन जो है प्रा पारिस्तितिक तंत्र में जो उर्जा का प्रवाव होता है या आपसे ऐसा भी पूछ सकता है कि किसी भी पारिस्तितिक तंत्र में जो उर्जा का हास होता है वो कैसे होता है समझाईए तो देखें पारिस्तितिक तंत्र में जो उर्जा का प्रवाव होता है तो यहां पे आपक होने की जो क्रिया होती है उसी को उर्जा का प्रवाय कहते हैं यानि जो भोजन है उसका उससे जो प्राप्त उर्जा है उसको एक लेवल से दूसरे लेवल में इस थनांत्रित होने की जो प्रक्रिया होती है तो उस उर्जा के प्रवाय को ही या मुर्जा का प्रवाय कहते हैं उसको ही केवल हरे पौधे प्रकास संसलेशन की क्रिया द्वारा संग्रहित करते हैं तथा भोज पदार्थों में रसायनिक बंध के रूप में इकठा कर लेते हैं और जो एनर्जी उससे इकठा होगी तो यहाँ पे आपको देखना है कि डाक्टर कैलास चंद के अनुसार जो अब हरे पौधों द्वारा संग्रहित की गई एनर्जी है यानि जो हरे पौधे सूर्ज से प्राप्त जो एनर्जी को इकठा करके रखते हैं तो पौधों द्वारा भोज पदार्थों की रूप में संचित उर्जा का लगभाग 90 प्रत्सत जो भाग है वो स्वयम की जैब प्रत्सत भाग जो है संचित उर्जा का भाग जो है वो प्राथमी को भोगता के द्वारा ग्रहान कर लिया जाता है अब जब प्राथमी को भोगता ग्रहान करेंगे दस प्रत्सत भाग तो इसी प्रकार प्राथमी को भोगता भी क्या करते हैं कि उनको जितनी दस प्रत्सत उर्जा प्राप्थ हुई है उसका 90 प्रत्षत भाग वो खर्च कर देते हैं और जो उसका 10 प्रत्षत भाग बचेगा वो अगली स्रेणी के इस्थानांत्रित कर देंगे यानि जो 10 प्रत्षत भाग प्राथ में को भोगता को प्राप्थ हुआ है उसमें से 90 प्रत्षत भाग जो आई वो यूज कर लेंगे अपनी स्वयम की क्रियाओं पर और बचेगा जो एक प्रसत उसको वो अगली स्रेणी के भोगताओं को इस्थनांत्रित कर देंगे और इसी प्रकार क्रमसा किसी भी एको सिस्टम या परितंत्र में जो उर्जा का प्रवा है वो धीरे धीरे होता चलता है यानि उर्जा का जो दस प्रसत नियम है जिसको की लिंडे मान नामक साइंटिस्ट ने दिया था आपको यहां पर बताना है कि मुख रूप से जो हरे पौदे होते हैं उनमें तो सव प्रसत नेर्जी है मान लिजे सव प्रसत नेर्जी अब्जार्व किये हैं अब उस सव प्रसत नेर्जी में से जो प्राथमिक स्रेड़ी के उप्भोगता है उनको कितनी प्रत्सत एनर्जी उर्जा मिली 10 प्रत्सत अब उसका 90 प्रत्सत वो यूज कर लेंगे और अगली स्रेडी के उपभोगताओं को भेज देंगे अब उस अगली स्रेडी के उभोगताओं को जितनी एनर्जी मिली है वो भी उसका 90 प्रस्त यूज कर लेंगे और अगली स्रेडी के उभोगताओं को भेज देंगे इस प्रकार से क्रमसा जो है एनर्जी हास जो है क्रमसा धीरे-धीरे होता चलता है तो इस प्रकार से जो उर् उर्जा का प्रवा कैसे होता है तो आपको बताना है कि हमेशा एक दिसी होता है तथा प्रत्यक इस्तर में इसमें कमी आती जाती है और परितंत्र में जो आहार स्रंकला होती है जितनी छोटी होगी उर्जा का हास उतना ही कम होगा ये चीज भी आपको याद रखनी है आखरी क परस पर एक प्रकार का संबंध होता है और इनहीं संबंधों के ब्यक्त करने वाले चित्रों को ही हम परिस्थितिक पिरामिड कहते हैं। इनहीं परिस्थितिक पिरामिड के साथ साथ एल्टोनियम पिरामिड भी कहते हैं क्योंकि इसको चार्ल्स एल्टन ने सबसे पहले इसकी विचारधार प्रस्तूत की थी तो चार्ल्स एल्टन के नाम पर ही एल्टोनियम पिरामिड भी इसका नाम रखा गया। कह सकते हैं कि एक ऐसा पिरामिड जिसके द्वारा किसी भी पारिस्तितिक तंत्र में उद्पाद को एबं विभीन निस्रेणी के उब भोकताओं की संख्या के संख्या के बारे में बोध होता है उसे ही हम जीव संख्या का पिरामिड कहते हैं जीव संख्या का पिरामिड क्या रक्त करता है जीवों की संख्या यानि ऐसा पिरामिड जिसके दोरा किसी भी उप्भोगताओं की जो संख्या है उसके संबंधों के बारे में यदि कोई बोध कराता है तो ऐसे पिरामिड को हम जीव संख्या का पिरामिड कहते हैं देखें यदि प्राथ्मिक के आकार की तुलना में बहुत छोटा है तो संख्या का पिरामिड हमेशा सीधा बनता है ये पॉइंट आपको नोट करके रखना है क्या कि जो प्राथमिक उत्पादक होते हैं यानि जो उत्पादक होते हैं उनका आकार यानि उनकी साइज यदि उत्पादकों के तुलना में क्या है बहुत छोटा है उदपादकों का आकार यादी छोटा है तो संख्या का पिरामिड क्या बनेगा सीधा बनेगा आपको ये चीज पॉइंट करके रखना है कि जो प्राथमिक उदपादक होते है यादी इनका आकार यादी इनकी साइज जो है क्या है यादी उदपादक तो पिरामिड हमेशा उल्टा बनता ये चीज आपको ध्यान में रखना है यदि हम किसी भी तलाब परितंतर में यदि आप से पूछता है कि किसी भी तलाब परितंतर में जीव संख्या का पिरामिड बताईए तो यहां पे हमने तलाब के परितंतर का पिरामिड बना रखा है अब चुकि तलाब के परितंत्र में क्या होता है कि सबसे पहले यदि हम बात करें किसी भी तलाब में पिरामिड यदि हम बनाते हैं तो तलाब में पाए जाने वाले जो उत्पादक होते हैं जैसे कि जो डाइटम्स वगएरा होते हैं डाइटाम्स बगएरा जो होते हैं वो उत्पादक कहलाते हैं इनकी संख्या क्या होती है अधिक होती है और जैसे जैसे हम प्राथ में कुपभोगता दूतिया कुपभोगता की तरफ जाते हैं इनकी संख्या क्रमसा धीरे-धीरे कम हो जाती है और त्रतिया कुपभोगता की स तो और कम हो जाती है तो यहाँ पे देखी आप जीव संख्या का पिरामिड है तो यदि जीमों की संख्या यादि जादा है तो पिरामिड कैसा बनेगा हमेशा आपको याद रखना है पिरामिड जो है मुखरूब से कैसा बनता है सीधा बनता है त्रिभुजाकार बनता है तो किसी भी वन वे जो जीव संख्या का पिरामिड होता है वो हमेशा कैसा बनता है उल्टा बनता है उल्टा क्या बनता है क्योंकि देखे किसी भी बन परितंतर की यह दिहम बाद करते हैं तो जो पादप होते हैं वो प्रोडूसर का काम करते हैं यानि more in biomass यानि जो इनका भार हो ली आएंगे जो की छोटे-छोटे कीट वगएरा होंगे ये इनकी संख्या और जादा बढ़ती जाती है तो आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि यदि उत्पादकों की संख्या यदि अधिक है तो पिरामिड हमेशा क्या बनेगा सीधा बनेगा लेकिन यदि उत्पाद यदि घास के मैदान में जीव संख्या का पिरामिड आपसे पूछता है तो घास के मैदान में क्या होता है जो उत्पादक होते है यानि जो घासे होती है वो उत्पादक या प्रोडूसर का काम करती है तो किसी भी घास के परितंत्र में जो उत्पादक होते है इनकी संख्य क्या होती है क्रमसा बहुत जादा होती है और जैसे जैसे प्राथमिक स्रेणी के उभ्भोगता आते हैं दुतियक स्रेणी के उभ्भोगता यानि प्राइमरी और सेकंडरी कंजूमर्स की और जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं तो टाप कंजूमर्स तक पहुंचते पहुंचते क क्या हो जाता है इनकी संख्या में क्रमसा कमी आ जाती है यानि यहां पे भी उत्पादकों की संख्या क्या है जादा है तो हमने तो आपको पहले ही बता है कि यदि उत्पादकों की संख्या जादा है मतलब पिरामिड क्या बनेगा सीधा बनेगा तो किसी भी यदि घास के में जीव संख्या का पिरामीड पूँचता है तो आपको पता होना चाहिए कि कैसा बनेगा हमेशा सीधा पिरामीड बनता है इसके वाद आपको देखना है उर्जा का पिरामीड यानि पिरामीड आप एनर्जी का जो पिरामीड है वो हमेशा सीधा बनता है सबसे पहले तो आ देखे यदि उर्जा के पिरामिड की बात करते हैं तो देखे यदि हम बात करते हैं सबसे पहले जो उत्पादक होते हैं इनकी एनर्जी क्या होती है जादा होती है अब एनर्जी का पिरामिड यही तो व्यक्ति करता है कि एक लेवल से दूसरे लेवल में एनर्जी जिसकी ज जादा है यदि उत्पादकों की एनर्जी जादा है तो पिरामिड कैसा बनेगा सीधा बनेगा तो जाहिर सी बात है कि उत्पादकों का पिरामिड जो है यहां पे उत्पादकों की संख्या जो है जादा होती है तो उत्पादकों की एनर्जी भी क्या होती है जादा होती है ज लब उर्जा का पिरामीड क्या बनेगा सीधा बनेगा आपको एक चीज याद रखना है कि पिरामीड उल्टा और सीधा कैसे बनता है इसमें केवल एक ही चीज से आप इसको नोट्स कर सकते हैं कि जो पिरामीड है यदि उत्पादकों की संख्या जादा है तो पिरामीड कैसा बनेगा सीधा बनेगा यादि उत्पादकों का भार जादा है तो भी पिरामीड जादा बनेगा यानि पिरामीड सीधा बनेगा क्योंकि जब हम जये भार का पिरामीड पढ़ेंगे तो आहां पे क्या हो जाएगा जो भार होगा तो भार के अनुसार हम क्या बनाएंगे पिरा सा ज्यादा होती है और जैसे जैसे एनर्जी लेबल बढ़ता जाता है जैसे जैसे यहाँ पे ट्राइफिक लेबल बढ़ता जाता है एनर्जी का हास धीरे-धीरे होता जाता है यानि एनर्जी में कमी आती जाती है और इस प्रकार से जो उर्जा का पिरामिड होता है वो के जीवभार के संबंध में बोध होता है उसे हम जीवभार का पिरामिड कहते हैं यानि उत्पादकों से लेकर उप्भोगताओं तक जो जीवभार में संबंध होता है उसको व्यक्त करने वाला जो पिरामिड होता है वो जीवभार का पिरामिड कहलाता है अब देखे किसी भ इनदे हैं जादा है जैसे जैसे उप्भोक्ताउं की स्रेणी बढ़ती जाती है इनके भार में कमी आ जाती है देखिए उप्भोक्ताउं की संख्या तो बढ़ेगी लेकिन इनकी जो इनका जो भार है वो क्या हो जगा धीरे-धीरे कम होता जाता है तो क्रमसा जो है किसी भी वन परितंत्र में जो पौधे होते हैं इनका भार ज्यादा होता है यानि उत्पादकों का भार ज्यादा होता है और यदि उत्पादकों का भार ज्यादा है मतलब पिरामिड कैसा बने तो यदि वन परितंत्र में पूछता है आपसे जीवभार का पिरामिड तो वन परितंत्र में जो जीवभार का पिरामिड होता है वो हमेशा सीधा बनता है अब यदि आपसे पूछता है किसी भी जली परितंत्र में यानि कि किसी भी तालाब में यदि पूछता है आपसे कि जीव भार का पिरामिड कैसा बनेगा तो आपको पिरामिड देखते ही समझ में आ रहा होगा कि पिरामिड कैसा बन रहा है उल्टा बनता है अब उल्टा क्यों बनता है पिरामिड तो देखे जली परितंत्र में क्या होता है जो डाइटम्स और फाइटो प्लैंग टांस होते ह अब इनकी संख्या तो जादा होती है लेकिन जैसे जैसे प्रात्मिक स्रेणी के उब्भोकताओं की संख्या बढ़ती है इनके भार में क्या आती जाती है ब्रद्धी होती जाती है और दुतियक स्रेणी के उब्भोकता के अंतरगत जैसे की बड़ी मचलियां जो आती है इनक पर क्या है उप्भोक्ताओं का भार जाता है यानि जैसे जैसे हम उपर की ओर बढ़ते जाते हैं उप्भोक्ताओं की ओर वैसे वैसे भार में ब्रद्धी होती जा रही है तो यदि उप्भोक्ताओं के भार में ब्रद्धी हो रही है मतलब पिरामिड कैसा बनेगा हमेशा उ उल्टा बनता है, तो आपको ये चीज़े याद रखनी है, तो यहाँ पर दोस्तों हमने आपको 5 important question कराए हैं, और unit 5 से आपका एक question जरूर 5 number का पूछा जाएगा, और यदि आप इन 5 question को अच्छे से तयार कर लेते हैं, तो definite रूप से आप एक अच्छा score खड़ा कर सकते हैं उमीद करते हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी, दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर कीजेगा, मिलते हैं दोस्तों नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंदि मातरम